हाय फ्रेंड्स, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने बहुत टेस्टी सा लंच बनाया है। तो चलिए देखते हैं कि कैसा बना है। और मैंने बहुत टेस्टी बना था। देखिए, मैंने ऑलमोस्ट फिनिश कर दिया है। थोड़ा सा था तो मैं सोचा कि खा के बता देती हूँ कैसा बना है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत टेस्टी बना है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा बनाने में। तो देखिए, माहिद साइड से बोल रहा है कि मम्मी अब क्या खा रहे हैं, तो बोले खाओगे? तो बोला हाँ। तो मैंने उसको भी थोड़ा सा खिलाया था। और ये पनीर का मसाले वाला बहुत टेस्टी बना था पनीर वो हाफ फ्राइड राइस। तो फ्रेंड्स, ये बहुत कम मसाले में बना था। आपको बिल्कुल थोड़ा सामान जैसे सब्ज़ी है वो सब पहले से काट के रख लेंगे, चावल बॉईल कर लेंगे तो बस दस मिनट में बन जाएगा एक टेस्टी सा लंच। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अब तक अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने लिया है दो एग, मैंने egg fried rice बनाया है और ये सब्ज़ी खूब सारा प्याज है और बॉईल चावल। मैंने इसमें थोड़ा सा नमक पहले से ऐड करके चावल को बॉईल कर लिया था। सब्ज़ी में गाजर, कैप्सिकम, बीन्स, ऑनियन। देखिए, ये ऑयल में लिया, सब तरफ़ थोड़ा सा फैला दिया है। तवा कढ़ाई गर्म भी हो चुका है थोड़ा, उसमें हम डालेंगे हमारा दो एग। इसको इस तरह से हल्का हल्का चलाते जाएंगे। देखिए, इस तरीके से हो गया। इसे हम निकाल लेंगे और इसमें मैंने नमक ऐड नहीं किया है। अब उसी कढ़ाई में हम लेंगे फिर थोड़ा सा ऑयल। थोड़ा सा गर्म होने के बाद ऐड करेंगे हमारा सारा सारा सब्ज़ी वगैरह सब्ज़ी। तो देखिए, सब्ज़ी डाल के मैंने अच्छे से इसको मिक्स करा है। और ये देखिए, इतना होने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे नमक। कुछ सेकंड मैंने होने दिया, उसके बाद मैंने नमक ऐड किया। अब इसमें हम सॉस ऐड करेंगे। अब इसमें हमारा बॉईल किया हुआ चावल ऐड करेंगे। पहले मैं पहले मैंने थोड़ा सा चावल ऐड किया है, उसको अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर मैंने दोबारा ऐड किया था। तो इसको मैंने डाला है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे।
देखिए मैंने तो अच्छे से मिक्स किया था, फिर मैं जो थोड़ा बचा था मैं वो भी ऐड कर दी और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मैंने जो सोया सॉस डाला था उतना ही सोया सॉस में चावल में एक अच्छा कलर आ गया फ्राइड राइस के लिए तो मैंने और ऐड नहीं किया। अगर आपको ज़रूरत पड़े तो दोबारा भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए मैंने एग भी ऐड कर दिया, क्रम्बल एग हमारा जो था उस वो भी मैं ऐड कर दी। और करने के बाद उसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। देखिए मिक्स किया है मैंने, इसको कुछ सेकंड होने देंगे और भी, और उसे फिर अच्छे से चलाते रहेंगे ताकि नीचे ना लगे। तो देखिए कि बन के fried rice, egg fried rice ready हो चुका है। और हम बनाना चाहते हैं पनीर का टिक्का। तो मैंने थोड़ा सा गरम मसाला लिया है, बिल्कुल थोड़ा सा, और ये डेढ़ सौ ग्राम पनीर था मेरे पास रखा हुआ था, तो मैं इसको इस तरीके से कभी-कभी बनाती हूँ। मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया और ये बहुत टेस्टी लगता है। थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर ताकि मसाला है जो है ना पनीर के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। थोड़ा सा ये हम लोग ऐड करेंगे मीट मसाला जो पैकेट वाला आता है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। उसके बाद लाल मिर्च ऐड करेंगे। देखिए दो तीन ड्रॉप मैंने वाटर का ऐड किया है और इसको अच्छे से हम मसाले को और कॉर्नफ्लावर जो भी हमारा मिक्सचर है उसको हम अच्छे से पनीर के ऊपर में रब करते हुए लगा लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने एक करके आस्ते आस्ते अच्छे से लगा लिया है। देखिए इस तरीके से आप सारे पनीर को लगा लेंगे। तो फिर मैंने कढ़ाई लिया, कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाला है और पनीर को हम फ्राई कर लेंगे। मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल लिया है। देखिए इस तरीके से डाल के फ्राई कर लेंगे। और ये फ्रेंड ये बहुत टेस्टी लगता है, तो आप इसको ज़रूर बनाएं। देखिए कितना अच्छा फ्राई हो गया है, एक अच्छा कलर आने तक, और ऊपर का पूरा क्रिस्पी हो जाता है फ्राई करने से, तो बहुत टेस्टी लगता है। देखिए ये छोटू सा पनीर था तो मैंने इसको ये फ्राई कर दिया था।
देखिए मैं आपको बड़ा पीसेस दिखाती हूँ। ये पूरा बहुत टेस्टी लग रहा था। ये पूरा मसाले मसाला मुँह में आ रहा था ना तो बहुत टेस्ट लग रहा था। तो ये मैंने दूसरे दो दो बच गए थे, मैंने उसको भी फ्राई कर लिया। ये देखिए, ये भी अच्छे से कलर आ गया है, अच्छे से क्रिस्पी सा फ्राई हो गया है। इसे मैंने, इसे हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद खाने को हम सर्व करेंगे प्लेट में। देखिए, मैंने फ्राइड राइस निकाला है और ये मैंने टिक्का निकाला है। तो फ्रेंड्स, देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है और ये बहुत टेस्टी बना था। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो पसंद है प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक और शेयर कर दीजिएगा वीडियो देखने के लिए। Thank you.